हलो फ्रेंड्स मैं हूँ शालिनी वेलकम बैक टो माई चैनल आज मैं आप लोगों के साथ मूली के अचार की रेसिपी शेयर करने जा रहे हूं ये अचार बहुत ही क्विक है बहुत ही असानी से बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है एक पर आप इस मूली के अचार को बना के ज़रूर देखिएगा आपको ये बहुत पसंद आएगा चली तो फिर शुरू कर लेते हैं ये आज का विडियो मैंने लगबग 300 ग्राम मूली ले ली थी जिससे मैंने अच्छे से चील के वाश करके इस तरह से गोल-गोल कट कर लिया है आप चाहे तो इस बर्तन में डाल के इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूँगी अच्छे से इसे मिला लूँगी और इसे इस तरह से स्रेनर में डाल के एक बर्तन नीचे लगा के लगबग 7-8 गंटे के लिए या फिर ओवर नाइट के लिए इसी तरह से छोड़ दूँगे इस तरह से करने से पानी होगा वो सारा रेलीस हो जाएगा और वो अलग हो जाएगा आठ गंटे हो चुके हैं मूली को मैं चेक कर रही हूँ आप देख सकते हैं देखे कितना सारा पानी इसका अलग हो गया है अब मैं इस मूली को एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसे लगबग 2-3 गंटे के लिए धूप में सुखा दोंगी दो गंटे की अच्छी सी धूप के बाद देखे मूली काफी ड्राइ हो गई है अब हम देख लेते हैं कि मूली के चार में हमें कौन-कौन से मसालों की जरूरत है वन फो टीस्पून इसमें हींग चाहिए नमक चाहिए हमें स्वात के अन स्वाइन पीली सर्सों ले ली है इसके अलावत 4 टेबल स्वाइन सर्सों का तेल और 4 टेबल स्पून मैंने वाइट पैनेगर भी ले लिया है सबसे पहले एक पैन में मेती दाना, जवाइन, सॉफ और बीली सर्सों को एक बार ड्राइ रोस्ट कर लेंगे अब उसी पैन में मैंने सर्सों का टेल डाल दिया है सर्सों के तेल को आच्छे से एक बार गरम करना है तेल में दूआ उट रहा है, क्यास मैंने आफ करती है तेल को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे तेल थोड़ा सा ठंडा हो गया है, इसमें मैं डाल दूँगी हीन जो मसाले हमने क्राइन करे थे वो भी डाल देंगे और साथी डाल देंगे रेट चिली पाउडर और हल्दी पाउडर अभी तेल थोड़ा गरम है, मसाले इसमें थोड़े से बुन जाएंगे अब एक मिक्सिंग बोल में हम मूली को ट्रांस्वर कर देंगे और तेल वाले सारी मसाले इसमें डाल देंगे नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार वाइट वेनेगर भी इसमें डाल देंगे और बहुत अच्छी से सबको मिक्स कर लेंगे यह देखे सारे मसाले मूली में बहुत अच्छे से कोट हो जाने चाहिए आप यहाँ पर नमक टेस करके देख सकते हैं अगर आपको नमक कम लग रहा है तो आप इसमें और भी बढ़ा सकते हैं अचार में नमक थोड़ा सा जादा ही होता है यह मूली का अचार बनके एकदम तयार यह अचार एक हफ़ते के बाद खाने के लिए तयार होगा ये अचार खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है आप इसे एक बार जरू बना के देखें आपको ये बहुत पसंद आएगा इस अचार को आप शीशे के किसी भी कंटीनर में जोकी गरम पानी से अच्छे से धुला हुआ हो और सुखा हुआ हो उसमें ट्रांसवर करके रखें ये अचार महिनों तक बहुत ही अराम से चलता है आपको बस इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें थोड़ा सभी मौश्य नहीं जाना चाहिए अचार को निकालते समय सिर्फ सूखे स्पून का ही इस्तमाल करें नहीं तो ये अचार स्पॉइल भी हो सकता है उमीद करती हूँ ये मौली के अचार की कोई रेसिपी आपको पसंद आई होगी अगर ये वीडियो आपको यूसफूल लगा हो तो आप इसे लाइक जरूर करें सादा सादा इसे शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में बहुत जल्दी एक नई रेसिपी के साथ तिल दिन ठीक किया दून बबाई